आज मैं asterisk war light novel का वॉल्यूम 8 का चैप्टर 1 का पार्ट 2 को यार हिंदी में एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो चलिए अब ज़्यादा बात ना करें, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ही मैच स्टार्ट होता है, आयटो, ग्लोरिया और किने सामने चले आते हैं, जैसे कि वो ऑफेंस करने वाले हैं, और साइड में थोड़ा सा पीछे साया रहती है, वो दूर से हमला करने वाली है और यूलिस बस सपोर्ट करने वाली है। ये रहता है उनका टीम फॉर्मेशन। और होमरूम टीचर का टीम फॉर्मेशन रहता है कि दो बंदे सामने रहेंगे, दो बंदे पीछे रहेंगे और वो बस उन चारों को सपोर्ट करेगी। तो उनके दो बंदे में एक बंदे के पास गन है, एक बंदे के पास तलवार है और एक बंदे के पास दो तलवार है और एक बंदे के पास दो गन है। तो यही नॉर्मली फॉर्मेशन होता है टीम बैटल का। लेकिन मैच जैसे ही स्टार्ट होता है, पहले वाला दो ऑफेंसिव वाला बंदे होमरूम टीचर का आयटो के पीछे पड़ जाते हैं और आयटो को मूव करने का मौका ही नहीं देते और वो दोनों बिल्कुल आयटो की तरफ ही जाने लगते हैं, आयटो को हमला करते हैं, बाकी लोगों को इग्नोर करता है। और ये सब देखा आयटो थोड़ा शौक हो जाता है कि ये दोनों बस मेरे ऊपर ही क्यों हमला कर रहे हैं, ये दोनों तो बाकी लोगों के ऊपर भी हमला कर सकते हैं और मुझे तो बस रेस्ट लेने का भी टाइम नहीं दे रहा है, कुछ सोचने का भी टाइम नहीं मिल रहा। तभी होमरूम टीचर बोलती है कि आयटो, मुझे पता है तुम क्या सोच रहे हो, तुम्हारे पास एक बहुत ही ताकतवर स्वॉर्ड है सिल्वर स्टार, उसे कोई ऐसे नहीं रोक सकता, इसलिए सबसे अच्छा होगा कि दो बंदे मिलकर पहले तुम्हें साइड कर दे फाइट से। और आयटो को ही पता चल जाता है कि असली बैटल में भी ऐसा ही कुछ होने वाला है। लेकिन तभी किनन और ग्लोरिया मिल के हमारा जो होमरूम टीचर रहता है उसे घेर लेते हैं और आयटो सोचता है कुछ भी हो, अगर होमरूम टीचर का बैच टूट जाए तो फिर मैच ख़त्म। लेकिन होमरूम टीचर को ग्लोरिया की एबिलिटी के बारे में बस थोड़ी ही बहुत पता होता है, जो बाकी लोगों को ही पता होता है कि वो फ्यूचर देख सकते हैं, लेकिन वो कैसे देख सकते हैं, कैसे काम करते हैं, वो किसी को भी नहीं पता है। तभी होमरूम टीचर बोलती है कि तुम्हारे मूव काफ़ी बढ़िया थे, लेकिन तुम्हें क्या लगता है मैं प्रिपेयर नहीं होंगी। और तभी वो दोनों डॉल को सामने आ जाते हैं। उन दोनों डॉल के पास रहता है एक तलवार, एक के पास एक तलवार और एक के पास दो तलवार। और किरण और ग्लोरिया उन दोनों के साथ फाइट करने लगते हैं। और आया तो भी जैसे जैसे डॉज कर रहा होता है और तभी पीछे से साया एक बहुत ही जोरदार फायर हमला करती है और वो डायरेक्ट जाकर होम रूम टीचर को लगता है और सभी लोगों को लगता है मैच खत्म हो गया होता है। लेकिन जैसे धुआं हटता है हमें एक सैंड के दीवार दिखाया जाता है और आयाटो बोलता है ये ज़रूर उसकी कुछ एबिलिटी में से एक होगा। तो वो सैंड की दीवार की वजह से उसे कुछ भी नहीं होता। लेकिन यूलिस बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करती। यूलिस उसी टाइम के अंदर एक बहुत ही जोरदार फायरबॉल हमला रेडी करती है और आयाटो भी एकदम रेडी हो जाता है कि जैसे ही यूलिस हमला करेगी फायरबॉल और जैसे ही वो होमरूम टीचर थोड़ी देर के लिए भी यूलिस की फायरबॉल की तरफ देखेगा और मूव करेगा बचने के लिए, तभी आयाटो जाकर उससे ग्रेस तोड़ देगा। तो यही रहता है प्लान। लेकिन जैसे ही यूलिस हमला करती है उस होमरूम टीचर एक सेकंड के लिए भी मतलब ऐसा नहीं होता कि वो घबरा जाती है। वो होमरूम टीचर अपने हाथ से पूरा की पूरा यूलिस की एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेती है उस पावर को, और तभी वही पावर को आयटो की तरफ छोड़ देती है और आयटो जैसे तैसे रुक जाता है और आयटो को बहुत ही जोरदार हमला लगता है। आयटो बहुत दूर जाकर गिरता है ट्रेनिंग रूम के भी बाहर।
हालांकि वो सही रहता है लेकिन उसे काफ़ी ज़्यादा चोट लगा हुआ रहता है। और तभी होमरूम टीचर बोलते हैं तुमने काफ़ी बढ़िया डिफेंस किया। तभी आयाटो बोलते हैं तारीफ़ के लिए शुक्रिया। और तभी जैसे ही आयाटो दूर जाके गिरते हैं और क्लोरिया और किरण के साथ जो वो डॉल फाइट कर रहा होता है वो पीछे पीछे मूव आ जाता है, मतलब उसी फॉर्मेशन में आ जाता है जैसे वो स्टार्ट किया था फाइट। और तभी होमरूम टीचर कियोको बोलती है कि आयाटो और किरण तुम मुझसे हैंड टू हैंड कॉम्बैट में बहुत ही ज़्यादा ताकतवर हो और मुझसे फास्ट भी हो, लेकिन अब भी तुम मुझे हरा नहीं पा रहे हो। तभी होमरूम टीचर किरण की तरफ देखकर बोलती है कि तुम तो मुझसे भी कम ताकतवर एक डॉल को मतलब बाईपास नहीं कर पा रहे हो मेरे पास आने के लिए। और फिर बोलती है कि साया तुम्हारे काम सिर्फ दूर से एम करके सही मौके पर हमला करना नहीं है, तुम्हारे काम ओपोनेंट को चेक में रखना भी है। तुम्हारे वजह से तुम्हारे ओपोनेंट फ्रीली मूव नहीं करना चाहिए। और अगर तुम अपने काम सही तरीके से करो ना तो फिर आयाटो और किरण और भी आसानी से मूव कर पाते। तभी साया बोलते ओ अच्छा। और फिर बोलते यूलिस तुम्हारे मूव तो एकदम रेकलेस था, क्या तुम सच में ऐसे ही हमला करते हो या फिर तुम बस मुझे अंडरस्टिमेट कर रहे थे? तभी यूलिस बोलते नहीं, मैं बस आपकी एबिलिटी को अपने आप देखना चाहते थे कि आप सच में एब्जॉर्ब कर पाते हैं हमला या नहीं। तभी होमरूम टीचर बोलते हो अच्छा तुम्हारे बात में तो दम है। तभी होमरूम टीचर आयाटो की तरफ देखकर बोलती है कि तुम्हारा तारीफ तो करना पड़ेगा, तुम अपने आसपास को अच्छी तरीके से सेंस कर पाते हो लेकिन कुछ ज़्यादा ही अच्छी तरीके से, इसी वजह से वो तुम्हारे टीम बैटल में डिसएडवांटेज होकर काम कर रहा है। क्योंकि टीम बैटल में तुम्हें बस अपने ओपोनेंट की तरफ ही ध्यान नहीं रखना पड़ता है, तुम्हें अपनी टीम की तरफ भी ध्यान रखना पड़ता है। और तुम बस ऐसे ही सोच रहे थे कि जैसे ही मौका मिलेगा तुम मुझे हमला करोगे, लेकिन अगर तुम इतना ज़्यादा मतलब सोचते नहीं तो फिर शायद तुम मुझे हमला कर ही पाते। तभी आयाटो बोलता है कि अच्छा मैंने सोचा था ये सबसे ज़्यादा सूटेबल रहेगा टीम बैटल के लिए, लेकिन मुझे लगता है मैं ये सही तरीके से अब भी नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे और भी मेहनत करना पड़ेगा इसे अच्छी तरीके से अच्छी जगह पे यूज़ करने के लिए। और तभी वो बोलते हैं यूलिस तुम्हें इस बार के लिए मैं छोड़ रही हूँ, लेकिन नेक्स्ट टाइम से ऐसा मत करना। और आखिर में क्लोरिया बोलते हैं कि क्या मेरे लिए कोई एडवाइस नहीं है? तभी वो बोलते तुम्हारे लिए कोई एडवाइस, तुम तो पूरे टाइम बस नोटिस ही कर रहे थे कि एक ऐसा अपॉर्चुनिटी मिल जाए कि मुझे तुम हरा दो। हालांकि ऐसा मिला नहीं, लेकिन मैं बोलूँगा कि अगर तुम मुझसे सच में कोई एडवाइस चाहते हो तो अपने पेंडोरा को यूज़ करो और मेरे जितने भी वो शेडो से वो तोड़ दो, फिर आमाग्यूरी और तुम मिलकर मुझे आसानी से हरा सकते हो। तभी ग्लोरिया जवाब देती है और बोलती है कि अगर ये असली टूर्नामेंट बैटल होता तो मैं वही करती। और तभी होमरूम टीचर क्योको बोलती है कि तुम्हें प्रैक्टिस बैटल में भी उतना ही पावर यूज़ करना चाहिए क्योंकि टूर्नामेंट ईजी नहीं होने वाला है। हालांकि ये बात ग्लोरिया हाँ बोलती है, लेकिन ऐसा नहीं लगता कि वो सच में ये करने वाली है, उसकी एडवाइस को फॉलो करने वाली है। तो फिर समर टाइम तक वो लोग बस ट्रेनिंग ही करते रहे, पहले तो कमज़ोर रहे, फिर थोड़े थोड़े करके धीरे धीरे करके उसकी एबिलिटी को मैच करने लगे। फिर समर होने के बाद हमें दिखाया जाता है कि आयाटो भाग के जाता है साया के पास, और जहाँ पर साया के रूम को हमें दिखाया जाता है फर्स्ट टाइम। साया बोलते क्या हुआ तुम इतने दूर आए? तभी आयाटो बोलता नहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम काफ़ी दिन से मेहनत करो तो इसलिए मैं तो तुम्हें देखने आ गई। तभी साया बोलता है अच्छा ठीक है फिर मैं एक ब्रेक ले लेती हूँ। और साया की रूम पूरा मैकेनिज्म से भरा हुआ रहता है। तभी आयाटो बोलता है वाह ये रूम काफ़ी अच्छा है ना। तभी साया बोलते हैं हाँ मेरे डैड की फैक्ट्री इतना नहीं लेकिन हाँ अच्छा है। तभी आयाटो बोलते तुम्हारे मिडिल स्कूल में तुम्हारे पास ऐसा ही एक घर था ना। तभी साया बोलते तुम मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से जानते हो हाँ। तभी आयाटो बोलता अभी तो मिडिल ऑफ the summer चल रहा है लेकिन बाहर तो काफ़ी गर्मी है, लेकिन इस मैकेनिज्म इतना ज़्यादा गर्म है कि मतलब बाहर से ज़्यादा अंदर गर्म है और इसी वजह से साया कुछ ज़्यादा कुछ कपड़े नहीं पहनी है। और फिर आयाटो साया को आइसक्रीम दे देती है और साया बोलते तुम बस ये आइसक्रीम देने के लिए इतने दूर से मेरे लिए नहीं आए हो हाँ। तभी आयाटो बोलते हाँ तुम ही मुझे कुछ ज़्यादा ही अच्छे तरीके से जानते हो। तभी आयाटो बोलते साया तुम बहुत ही ज़ोरदार, हमारा ट्रेनिंग तो चल रहा है तुम देख रहे हो क्योंकि लिफ्ट बहुत ही पास आ गया है, लेकिन ट्रेनिंग को छोड़ के ज़्यादा टाइम तुम यहाँ पर ही स्पेंड करते हो तो ये सही नहीं है क्योंकि तुम्हारा कोई विश नहीं है और तुम मतलब जीतना तुम्हारे मकसद तो नहीं होना चाहिए कि जीतना ही पड़ेगा, मेरा एक विश है, ऐसा कुछ तो तुम्हारे लिए नहीं है। तभी साया बोलता हाँ मैं समझ गई तुम क्या बोलना चाहते हो, शायद से यूलिस भी ऐसा ही सोचती है, लेकिन मैंने उस टाइम जो बोला था कि मैं तुम्हारे जितना हो सके उतनी मदद करूँगी तो मैं डैम सीरियस थी। और वो उस टाइम की बात करिए जो कि हमें सीज़न 2 में दिखाया गया है। तभी साया बोलते वैसे ही मैं IEF के ऊपर ज़्यादा भरोसा नहीं करती। तभी आयाटो बोलते हाँ वो लोग कुछ ज़्यादा ही अच्छे हैं कुछ ज़्यादा भरोसा करने के लिए। तभी साया कागज़ सा टुकड़ा निकलती है और वो देख के आयाटो शौक हो जाता है, बोलता नहीं ऐसा नहीं हो सकता। और वो वही कागज़ का टुकड़ा होता है जो कि वो लोग बचपन में शेयर करते थे। तभी आयाटो बोलता है तुम अब भी इसे कैरी कर रहे हो और साया बोलती है कि हाँ इसका कोई एक्सपायरी डेट भी नहीं है तो मैं चाहूँ तो इसे यूज़ कर सकती हूँ, लेकिन तुम्हें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं इसे अभी यूज़ नहीं करने वाली हूँ। ये सुनकर आयाटो बोलता है कि क्यों तुम इसे अभी क्यों नहीं यूज़ करने वाली हो। तभी साया बोलते है क्योंकि मैं अभी उतना ज़्यादा ब्रेव नहीं हूँ। ये सुनकर आयाटो बोलते है क्या क्या तुम कुछ कह रहे थे। तभी साया बोलते हैं नहीं छोड़ आने दो। और ये बोल के फिर से साया अपनी कस्टमाइजेशन में लग जाती है वो मैकेनिज्म। तभी हमें अंधेरे में ग्लोरिया के पीछे इशिरो को दिखाया जाता है जो कि हंस रहा होता है और ग्लोरिया की सीने में एक चाकू मार देता है जो कि कोई लक्स नहीं होता, वो एक असली चाकू होता है और खून ही खून रहता है बस। और धीरे धीरे ग्लोरिया मरते मरते मर जाती है। और तभी ग्लोरिया अपनी आँख खोलती है और वो देखती है वो एक सपना था, वैसे काफ़ी टाइम हो गया कि उसने मेरे साथ ऐसा किया है। तभी ग्लोरिया अपने फ़ोन को चेक करती है और देखती है अभी सुबह के 3 बजे और लेकिन उसके पास एक फ़ोन आया था जो कि वो रिसीव नहीं कर पाए और वो और किसी का नहीं इशिरो का था। तभी ग्लोरिया इशिरो को कॉल बैक करती है। तभी इशिरो बोलती है तुमने जिस बंदे के ऊपर थोड़ा खबर या नज़र रखने को बोला था मेरे पास उसके लिए कोई न्यूज़ है। तभी ग्लोरिया बोलती है वाह तुम सच में अपने काम के लिए काफ़ी ज़्यादा सीरियस रहते हो, लेकिन मैं तुम्हें बता दूँ अब से तुम मेरे से थोड़ा दूरी बना के रखना, क्योंकि ग्लोरिया तो पूरे इंटरनेशनल गैलेक्सी फाउंडेशन के खिलाफ जाने वाला है और जो शैडो स्टार है वो प्रीस्ट के लिए काम करता है, मतलब स्टूडेंट काउंसिल प्रेसिडेंट के अंडर काम करते हैं और स्टूडेंट काउंसिल प्रेसिडेंट गैलेक्सी के अंडर काम करता है, मतलब शैडो स्टार ओवरऑल गैलेक्सी के अंडर ही काम करता है। तो अब ग्लोरिया गैलेक्सी के खिलाफ जाने वाली है तो वो नहीं चाहती है कि इसी वजह से इशिरो को कोई तकलीफ पहुँचे। तभी इशिरो बोलते हो कम ऑन ग्लोरिया, तुम तो मुझे जानते हो प्लीज़, मैं शैडोज़ की तरह काम करता हूँ, शैडो स्टार स्टैंडर्ड की तरह।
तो ये सब के कुछ खास डिफरेंस तो नहीं पड़ना है मेरे लिए। तब क्लोरिया बोले शुक्रिया मेरे पीछे रहने के लिए, और ये बोल के वो फ़ोन रख देती है। हालांकि क्लोरिया मन में सोचती है कि उसे इशिरो के ऊपर ज़्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि ऐसा थोड़ा सा ही चांसेस है कि इशिरो गैलेक्सी के साथ भी थोड़ा लिंक रखता है और डेरेक के साथ भी, जो ली उल्फी की स्टूडेंट काउंसिल प्रेसिडेंट है उसके साथ भी। लेकिन वो असल में किसके साथ है या किसके साथ नहीं है ये किसी को नहीं पता है। लेकिन उसके पोजीशन के लिए कि ये कुछ मैटर नहीं करता है, क्योंकि ग्लोरिया अपनी ड्रीम की फाइनली बहुत ही पास आ गई है। अब ग्रिप स्टार्ट होने ही वाला है और वो अपनी विश भी मांगने चाहती है। और इधर ही यार चैप्टर 1 ख़त्म हो जाता है, तो नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट वीक तक यार आ जाएगा। फिर मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, टिल then bye, सी या।